जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel gk bank में। दोस्तों आज कुछ अलग हटकर क्वेश्चन लेकर आया हूं जीके का। तो दोस्तों आज राष्ट्रपति के ऊपर बने हुए सवालों के बारे में जानेंगे। तो आइए ज़्यादा देरी न करते हुए दोस्तों चलते हैं क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन है दोस्तों, भारत का प्रथम नागरिक किसे कहा जाता है? दोस्तों ध्यान से सुनिएगा, क्वेश्चन है भारत का प्रथम नागरिक किसे कहा जाता है? तो दोस्तों अगर आपको पहले से पता है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। तो इसका उत्तर है दोस्तों राष्ट्रपति को। किसे कहा जाता है? राष्ट्रपति को। तो आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? भारत की समस्त कार्यपालिका शक्तियां किसमें निहित हैं? भारत की समस्त कार्यपालिका शक्तियां किसमें निहित हैं? अगर आपको इसका जवाब पहले से पता है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा दोस्तों कि भारत की समस्त कार्यपालिका शक्तियां किसमें निहित हैं। तो उत्तर है राष्ट्रपति। ये उत्तर है राष्ट्रपति। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों। क्वेश्चन है, भारत के राष्ट्रपति पद की योग्यता क्या होनी चाहिए? क्वेश्चन है दोस्तों, भारत के राष्ट्रपति पद की योग्यता क्या होनी चाहिए? अगर इसका जवाब आपको पहले से पता है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। तो इसका उत्तर है, संविधान के अनुच्छेद अंठावन के अनुसार कोई भी व्यक्ति तभी राष्ट्रपति बन सकता है जब वह भारत का नागरिक हो। तो आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है दोस्तों? राष्ट्रपति के उम्मीदवार के लिए निर्वाचक मंडल के कितने प्रस्तावक और अनुमोदक होते हैं? राष्ट्रपति के उम्मीदवार के लिए निर्वाचक मंडल के कितने प्रस्तावक और अनुमोदक होते हैं? तो इसका उत्तर है दोस्तों 50 प्रस्तावक और 50 अनुमोदक होते हैं। तो आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। क्वेश्चन है दोस्तों, राष्ट्रपति के निर्वाचन के लिए निर्वाचन मंडल का सदस्य कौन होता है? क्वेश्चन है दोस्तों, ध्यान से देखिएगा, राष्ट्रपति के निर्वाचन के लिए निर्वाचन मंडल का सदस्य कौन होता है? तो इसका उत्तर है दोस्तों राज्यसभा, लोकसभा और राज्यों की विधानसभाओं के निर्वाचित सभी सदस्य। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों। क्वेश्चन है, नई व्यवस्था के तहत किन केंद्र शासित राज्यों की विधानसभा के निर्वाचित सदस्यों को राष्ट्रपति के निर्वाचन मंडल में शामिल किया गया है? नई व्यवस्था के तहत किन केंद्र शासित राज्यों की विधानसभा के निर्वाचित सदस्यों को राष्ट्रपति के निर्वाचन मंडल में शामिल किया गया है? तो इसका उत्तर है दिल्ली और पुडुचेरी। दिल्ली और पुडुचेरी।
आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोई व्यक्ति कितनी बार राष्ट्रपति पद के लिए निर्वाचित हो सकता है? क्वेश्चन है दोस्तों, ध्यान से देखिएगा, कोई व्यक्ति कितनी बार राष्ट्रपति पद के लिए निर्वाचित हो सकता है? तो इसका उत्तर है दोस्तों, जितनी बार निर्वाचित हो सके। इसका उत्तर है दोस्तों, जितनी बार निर्वाचित हो सके। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन है दोस्तों, राष्ट्रपति का कार्यकाल कितने सालों का होता है? क्वेश्चन है दोस्तों, ध्यान से देखिएगा, राष्ट्रपति का कार्यकाल कितने सालों का होता है? इसका जवाब आपको पहले से पता है तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा दोस्तों। तो इसका उत्तर है पाँच वर्ष। तो इसका उत्तर है पाँच वर्ष। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों। क्वेश्चन है, राष्ट्रपति का मासिक वेतन कितना निर्धारित किया गया है? क्वेश्चन है दोस्तों, राष्ट्रपति का मासिक वेतन कितना निर्धारित किया गया है? अगर इसका जवाब आपको पहले से पता है तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा दोस्तों। तो इसका उत्तर है दो लाख रुपए आयकर से मुक्त। दो लाख रुपए आयकर से मुक्त। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सेवानिवृत्ति के बाद भारत के राष्ट्रपति को कितना सालाना पेंशन मिलता है? सेवानिवृत्ति के बाद भारत के राष्ट्रपति को कितना सालाना पेंशन मिलता है? अगर इसका जवाब आपको पहले से पता है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। तो इसका उत्तर है नौ लाख रुपए। इसका उत्तर है दोस्तों नौ लाख रुपए। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं फटाफट। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, भारत के राष्ट्रपति के पास कौन सी विधायी शक्ति होती है? क्वेश्चन है दोस्तों, ध्यान से देखिएगा, भारत के राष्ट्रपति के पास कौन सी विधायी शक्ति होती है? तो इसका जवाब है राष्ट्रपति के हस्ताक्षर के बगैर कोई कानून नहीं बन सकता। इसका उत्तर है दोस्तों, राष्ट्रपति के हस्ताक्षर के बगैर कोई कानून नहीं बन सकता। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोकसभा को भंग करने का अधिकार किसके पास है? क्वेश्चन है दोस्तों, ध्यान से देखिएगा, लोकसभा को भंग करने का अधिकार किसके पास है? अगर इसका जवाब आपको पहले से पता है तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। तो इसका उत्तर है राष्ट्रपति को। लोकसभा को भंग करने का अधिकार किसके पास है? राष्ट्रपति को। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। यह हमारा आखिरी क्वेश्चन है दोस्तों।
क्वेश्चन है, संसद के सत्र आहूत करने और सत्रावसान करने की जिम्मेदारी किसे दी गई है? संसद के सत्र आहूत करने और सत्रावसान करने की जिम्मेदारी किसे दी गई है? तो इसका उत्तर है राष्ट्रपति। राष्ट्रपति वो लोकसभा का प्रथम सत्र संबोधित करता है, संयुक्त अधिवेशन बुलाकर अभिभाषण दे सकता है। तो दोस्तों, इस तरह का क्वेश्चन पाने के लिए या इस तरह का वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। तो बस आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।